दोस्तों अगर आप खेती में कुछ नए चीज़ करना चाहते हैं तो इस बार आप रंगीन गोभी की खेती की शुरुआत कीजे वर आप जो नॉमल गोभी उगाते हैं या सबजियों की खेती करते हैं उसके मुकाबले आपकी कमाई है वो दो गुना से लेकर तीन गुना ज्य अपना सकते हैं गुलाबी बैंगनी पीली और हरे रंगी गोभी है वो आप अपने खेत में उगाएंगे तो आपकी कमाई बहुत अच्छी हो जाएगी और आज इस वीडियों हम जानेंगे कि रंगीन गोभी की खेती कैसे होती है रंगीन गोभी है जब आप उगाएंगे किद्ध कन पैसा एक एकड़ से मिलेगा और आपकी कमाई है वो दो गुनी या तीन गुANी कैसे होगी और यह जू रंगीन-गोभी होती है इसका रंग अलग-अलग क्यूं होता इसका क्या कारण है और जो रंगीन गोभी है उसकी मारकेट कहांपर है और इसको करने का सही त सब्सक्राइब कर लिजे और एक चीज़ आपको और करनी है फ्रिडम डाउंडोल करना है दोस्तों रंगीन गोबी के हम बात करते हैं कि तीन रंगों की गोबी है वह सबसे जादा भारत में गुगाई जाते हैं खास वर से उत्तर भारत में हरे रंग की गोबी गुलाबी भैं लेकिन हरी क्यों देखती है इसका कारण यह है कि दोस्तों जो फशल होते हैं पेड होते है वो हरे हमें इसलिए लिए डिखते है क्योंकि उनके अंदर एक टतो होता है इसका नाम है क्लोरोफिल पिग्मेंट के कारण पत्ते हमें हरे दिखते हैं और पेड़ पौदे हरे नजर आते हैं तो वही जो पिग्मेंट है वही क्लोरोफिल है वह इस गोबी में पाए जाता है इसलिए इसका रंग हमें हरा दिखता है इस हरे रंग की गोबी को कहते हैं ब्रोकली जो कि बाजार में बहुत महंगी बिखती है, 100 रुपे किलो से लेकर 300 रुपे किलो तक इसके भाव होते हैं और दूसरी है दोस्तो पीले रंगी गोफी, इसको केरेट्विना कहते हैं केरोटीना की वज़से ये खास इसके खूबी मानी जाती है और इसके बाजार वहाओ भाग सो अराम से मिल सकते हैं अगर आप सही तरीके से इसको सही मार्केट में पहुँचाएंगे तो आपको 100 रुपी किलो से लेकर 200 रुपी किलो इसकी केमत आपको मिल सकती है और तीसरी है दोस्तो गुलाबी बैंगने रंग की गोभी जो बहुत ही आकरशक दिखती है इसका रंग बहुत आकरशक होता है बहुत अट्रेक्टिव दिखती है और ये इसलिए बैंगनी गुलाबी रंग की दिखती है क्योंकि इसमें एक टत्व होता है एंथूसियानिंग पेंथो स्यानिन तत्यू के विज़द से ये गोबी गुलाबी बेंगनी रंग की दिखती है और इसका कदर बहुता कर्शक होता है जब आप इसको खरीदते हैं बाजार से और इसको पकाते हैं सबजी बनाते हैं तो इसका रंग और गहरा हो जाता है और इसमें भी काफी पोशक्ततो होते हैं इसलिए बाजार में इसकी कीमत जादा है 100 रुपे किलो से लेकर 200 रुपे किलो तक यह तो बात होगी रंगीन गोबी के बारे में कि वो रंगीन क्यों दिखती है अब आता थे कि रंगीन गोबी है वो कहां पर उगाय जा सकती है उसके लिए उप्यूक जुलवाईउं कौन सी होती हो मिटिक कैसी हो दोसो उत्तर भारत में आप रंगीन गोबी की खेती कर सकते हैं जहां पर तापमान थंडा हो यानि कि थंडे मौसम में आप इसकी खेती कर सकते हैं तापमान है वो 10 डिग्री सेल्सिस लेकर 25-30 डिग्री सेल्सिस के बीच रहता है उन इलाकों में रंगीन गोबी की खेती बहुत अच्छे से करते हैं खुले आस्मान के नीचे कर सकते हैं और उत्तर भारत में अगर हम सितंबर, उक्तोबर, नमंबर, दिसंबर के महिने देखे अगर आपका इलाके में मौसम ठंडा हो जाता है सितंबर महिने में तो आप सितंबर में इसकी खेती शुरू कर सकते हैं अगर आपके लाके में मौसम में ठंडा काना शुरू होती है तो आप अक्तोबर महिने में इसकी शुरूआत कर सकते हैं लेकिन अगर आप सितंबर महि उत्तर भारत में आप इसको सितंबर से लेकर फरवरी तक आप इसको कभी भी उगा सकते हैं इसमें आप अपनी सुवीदा के मताविक अपने मौसम के साफ से स्थानिय परिष्टितियों के मताबिक इसको उगा सकते हैं और दोसो रंगीन फूल गोबी है उसको उगाने के लिए जमीन है वो आपकी उपजव होनी चाहिए बलूई दोमट मिट्टी हो बहुत अच्छी होती है लाल मिट्टी बहुत अच्छी होती है काली मिट्टी में इसको उगा सकते हैं यानि कि सभी तरह कि मिट्टी में आप इसकी खेती कर सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ यह करना है कि जमीन को उपजव बनाने के लिए आपको गोबर की खात ज्यादा डालनी है इससे आपका जो खेत हो उपजव होगा तो इसकी पैदा इत्रप्रदेश, मद्यप्रदेश, बिहार, महराष्ट्रा, हर्याना, पंजाब, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्राखन, चतिसगर, हिमाले की वादिया और नौर्थ इस्ट के इलाके हैं, वो रंगीन गोवी की खेती के लिए बहुती उप्यूक्त शेत्र हैं, अगर आप रंगीन गोवी की खेती की शुरुआत करना चाहते हैं, और खुद नरसरी त्यार करना चाहते हैं, तो आप ऑनलाइन इसके बीज खरीच सकते हैं, या फिर आपका नजदीक का बाजार है, जैसे आपका तहसील हेड़क्वाटर है, या जिला मुख्याले हैं, वहाँ प से पौधे खरीच सकते हैं, आपको अपने जिला मुख्याले या आसपास के बाजार में, जो रंगीन गोवी है, उसके पौधे मिल सकते हैं, अगर आपको नहीं मिलते हैं, तो आप ऑनलाइन भी पौधे खरीच सकते हैं, बहुत सारे नरसरी हैं, जो रंगीन फूल गोवी ह कियार कर लेंगे रंगीन-फूल गोभी या बाजाज से खरिद लेंगे तो आपको लगाने कैसे हैं सबसे पहले आपको अपने खेत को गहरे हल से जुताई करनी है पलाव से उसको कल्टिवेट करना है इसके के बाद आपको मेड बना लयने है यानि की कतार बनाने है डूली Benा लेनी आई है जिसके उपर आपको पौत़ेच रोप नहीं तो पौदे जब आप रोपेंगे तो आप पौदेसे पौदे की दूरी है वह 0,5 फीट रख सके हैं और कतार से कतार की दूरी लगबग दो फीट रखें और पौदे से पौदे की दूरी देड़ फीट रखें तो यह बहुत ही अच्छा कंबिनेशन है इसमें आप लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छी पैदावार इसकी मिल जाएगी गोभी की अगर आप कतार से कतार की दूरी दो फीट जाएंगे अनकी फल आपको मिल जाएंगे एक एकर से अगर आपका फूल पचास रुपे में विखता है तो आप सोचे कितना पैसा आपके पास आजाएगा बड़ी अच्छी कमाई आपकी हो जाएगी अब बात करते हैं दोस्तों रंगीन फूल गोभी की सिंचाई की रंग सितंबर में फूल गोभी के पोदे लगाते हैं तो आपको चार से पांच दिन में एक बार सिंचाई करनी है जैसे जैसे मौसम ठंडा होता जाएगा पोदा बड़ा होता जाएगा आपको शिंचाई भी आप इसका कम कर सकते हैं यानि कि तब आपको साथ दिन से लेकर दस द तरदिन में त्यार हो जाएगा अगर आप पूरा बड़ा फल करना चाहते हैं पूरा बड़े साइज का अगर आप इसको पुदे को बनाना चाहते हैं तो आपका से 90-100 दिन का वक्त लगेगा तो इस दोरान आगर आप सिंचाई करें गया तो आपको आट से 10 सिंचाई करनी पड़ेगी अगर आप लंबे वक्त तक उस फूल को तियार करना चाहते है उसका साइज बड़ा करना तो बहुत अच्छे से आपका जो खेत है उसमें पोशक तत्वा जाएंगे आपकी गोवी बहुत अच्छी होगी उसके बाद आप वर्मी कंपोस्ट का इस्तिमाल कर सकते हैं जीवामृत का इस्तिमाल कर सकते हैं गोव कृपामृत का इस्तिमाल कर सकते हैं तो ये वो खाद है जो और्गनिक तरीके साफ अपने खेत में त्यार करके उनको इस्तिमार कर सकते हैं दोस्तों रंगीन गोभी जब आप लगाएंगे जब आपके पौदे बड़े होंगे तो उनके साथ कुछ खरपतवार भी हुगेंगे आपको खरपतवार हटानी है ताकि आपके जो पौदे हैं उनको पूरा पोशन मिले उनका साइज अच्छा बने फल आपका अच्छा हो खरपतवार हटाने से आपके खेत में बिमारिया भी नहीं लगेगी यानि आपके फल अच्छे होंगे उत्पादन जादा होगा और बिमारिया कम होगी तो इसलिए आप दो तिन बार इसकी खरपतवार हटा देंगे पूरे सीजन में तो बहुत अच्छे से आपका जो ग्र जो सुन्डी होती है फल छेदक जो कीड़े होते हैं वो उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं तो इनकी रोक्ताम आप कर सकते हैं और गनिक तरीके से अगर आप खेती करें तो और गनिक जो पेस्टिसाइड है वो अपने घर पर बना सकते हैं इसके रिए एक वीडियो आपको शेयर कर रहा हूं लिंक आपके साथ शेयर कर रहा हूं वो लिंक आप देख सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं आप चाहें तो घर पर मिर्ची या लैसुना धारी जो और गनिक कीटना शकार वो बना सकते हैं उसको भी सीखना चाहते हैं बनाना तो तो आपके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वो आप देख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं कि रंगीन फूल गोबी है, उसकी हार्वेस्टिंग कब करनी चाहिए और आपकी पैदावार कितनी होगी और आपके पास कमाई यानि कि पैसा कितना हैगा। दोस्तों जब आप रंगीन फूलगो भी उगाते हैं आप पौदे खेत में रोपते हैं तो उसके लगभग 60-70 दिन बाद आप इसकी तुड़ाई शुरू कर सकते हैं आपका फल है वो अच्छे साइस का बन जाता है लगभग आधा किलो का तब आप इसको तोड़ सकते हैं औ आपको अच्छा पैस आपको मिल सकता है और दोस्तों रंगीन फूलगो भी है अगर आप इसका पूरा बड़े पहाने पर फूल बड़े करके पैदावार लेना चाहते हैं तो इसकी पैदावार काफी अच्छी आपको मिल सकती है शाठ क्विंटल से लेकर 80 क्विंटल एक इकड़ में आपको इसकी पैदावार मिल सकती है दोस्तों अगर आप और बाजार में और आपका 80 क्विंटल का और पादन हो जाता है तो आपकी जो पैदावार है वो लगबग 1.5 लाख रुपे की हो जाएगी अगर आपको ज्यादा भाव मिल जाता है तो आपकी मार ज़ादा होती है और बहूत अच्छे मिल जाते हैं तो हैं तो आपकी कमाई ध्याइव आख रुपे तक पहुन सकती है रंगीनो घूबी की खेती करना चाहते हैं और ज्यादा डेटेल जयानना चाहते हैं कि ब्रोकली की क् worldly का सब् dapat favorites को all जोड़ए लिजे ब्रोक्त पर कोर्स के साथ क्योंकि उस कोर्स में आपको हाइटेक तरीके से गोबी की खेती करना सिखाते हैं जिससे आप बाजार में ज्यादा भाव ले सकते हैं और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं तो बहुत ही जबरदस कोर्स और फ्रेडम एपर ब्रोकली फार्मिंग का वह अगर प्रेटे अपने फोन पर ब्रोकली की खेती करना सीख जाएंगे दोस्तों मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंदा है आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसे नए टॉपिक नहीं कहाने के साथ तब तक आप अपना ख्याल लखिए और आप इस वीडियो को लाइ में जानकारी हासिल कर पाएं अब दीजे इजाज़त नमस्कार